हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपकेडगर है मैं एक मनोविकार सेख्स रोग सम्मोहन वैसनमुक्ति तक गया हूँ एक एनलपी ट्रेनर और कोश भी हूँ है काफी सारी मम्मी मेरे पास में आती रहे एंगे श्कूल की बैक निकाल देंगे स्कूल का ड्रेसं निकालेंगे कि टिफिन लेके गए तो वह और कहां डाल देंगे सांस कहीं फेक देंगे और फिर खाना नहीं क्हाएंगे आने के बाद मम्मी को उनकी पीछे-पीछे घुनना पड़ता है बेटा खाले बेटा खाले उसको बोलना पड़ता कि तुने इधर क्यों फेक देया क्bel scratched school जाने के समय सब अब को जमा करना पढ़ेंगा और मम्मी को देना पढ़ेंगा हम हां को तो तो फोन यह परेशान है नित्व हुक्wood ke on शाइ신 ने तो फिल देख शोनि ऐसे वैए न बलनें रहाए किसको या आपका बच्चा है एप परेशानि के आपको मालूम था तो मंद टो शाइदी किया तो बच्चे क्यों गिए तो वने वाले हैं पड़ा ये समझ के जलो कि परेशानी है आप इससे दूर ने हो सकते उल्टा बार बार आप क्या करते हो बच्चों को यह बोलते हैं कि हमारे जमाने में ऐसा ने था हमारे जमाने में ऐसा ने था हम ऐसा नहीं करते थे हम पढ़ाई टाइम करते थे हम घर में रहते थे हम बहार कर जाते नहीं थे ऐसा उनको अपने टाइम का सुनाते रहते तो मैं मैं वह मम्मीयों को बोलता हूं कि देखो आपके जमाने में WhatsApp था आपके जमाने में YouTube था आपके जमाने में इंटरनेट था आपके जमाने में Facebook था आपके जमाने में कुछ भी नहीं था तो आपको यह दी आपके जमाने में TV नहीं था तो आपको यह दी कुछ time pass करना है तो करन आज बच्चों को क्या है कि खेलो स्कूल में जाओ खेलो उसके बाद में बाकी सब यह करो Facebook है, WhatsApp है, TV है सब जो चीज़े, Internet है, यह सब करो और टाइम मिला तो पढ़ो तो हमको क्या करना पड़ेगा हमको बच्चों के साथ में adjust होना पड़ेगा उनको यह हमने बता है कि तुमारा टाइम पक्का है, तुमारा टाइम फिक्स है यह समय पर आपने यह सोशल मेडिया का वापर करने का है इसके उपर नहीं उसको टाइम दे दिया उनको वाद लाव किया तो हो जाएंगा और वही यह खुद मम्मी पापा वैसे ही करते हैं यह टाइम फिक्स है, उससे में वह फेस्बूक देखते है उससे में वह वाट्सेप करते है तो उनको भी एक आदर्श मिलेगा बच्चों को कि मम्मी पापा ऐसा करते हैं वैसे हम भी करेंगे या वैसा मैं भी करूंगा तो पहले मम्मी पपा को देखना है कि अपने बरताओं ऐसा करना और वैसे फिर बच्चे बरताओं करें दूसरा यह है कि बच्चों को यह मालूम ही नहीं कि पढ़ाई क्यों करना उनको हम क्या करते हैं पढ़ाई करो पढ़ाई करो पढ़ाई करो पढ़ा पर पैखे लगते हैं और पढ़ाई करें ऐसा पिछ लग़क시다 लग фबेद मानधा करना मतलब उसके सामने ना कुछ गोल है ना उसके सामने कुछ येम है कोई ऐसा बड़ा चार्गेट है क्या कुछ भी ऐसा ही कि कुमारा लटकीन इतने मार- मेर हम रगए उसके लिए हमार वज्वत होसार है है उसके लिए मतलब मेरी इजदत मेरे डायदेंटिटी मेरा बच्चा उसने इत्ते मार कमाए इसका मतलब मैंने कमाए तो बच़ों को कि यह सब सोशल मेडिया से दूर रखना है उनसे बात करने पड़ेगी उनको टाइम देना पड़ेगा मम्मी पपा ने उन बच्चों को टाइम जाना पड़ेंगा कि मम्मी पपा जी बीजी है अपने अपने काम में और जब उनको समय मेलता है तो वो भी वाटसेप और फेस्बूप में लगे रहते हैं तो बच्चे ने क्यों नहीं मुझे लगता है कि जब हम कोई होटल में जाते हैं और होटल का बड़ा डाइनिंग हाल है तो मुझे लगता है कि वहां का एक वीडियो शुटिंग कर लो या वहां के फोटोस निकालो काफी सारे लोग बैठे रहते हैं पच्चों के साथ में कुछ कपल से वो खाने की ओडर लोग देने के बाद में खाना चब तक आता नहीं है तब तक सब अपने-पने वॉट्चाप में gebaut या आतने अपने टो में आतने के का आपस میں को अपने पने ऐफक faut back अ ऐद रॉक्ति दो करें広टी स्था खरा में अमेरिकाने मेरा बुखा रहा गया तो जल्ली मालूm होता है मेरे दादी को कोई चोड पहुंच गई या बुखार आया तो मुझे मालूम नहीं होता कि यूँ वाट्सेप पे नहीं या फेस्बूक पे नहीं तो बच्चों को यदि टार्गेट दिया कुछ उनके सामने धेय उद्दिश्ट उद्देश गोल्स उनके सामने रखे कि फज़े पढ़ां कि उसके बारे में बात्चीत किया बागी चीजे कुने करने उसके बारे में बात्चीत किया तो एक Mauro Rinzhanda कि झिम्मेदारी बच्चे लें तो उनके पीछे न लगते हुए यसे ममी को तो समस्दोंegeムिश्चे पीछे लिए बर यहाऊं कामी मना बादचेत किया उसमेह दिया तो बच्चा अच्छा इंसान बन सकता है लोग क्या कहते बड़े घर के लोग बहुत पैसा मैं देती तो बच्चोंको एफाब लुक्त्र को एंगा इस कि जाता है कि डब ताइन दो अधा पैसा दो सुबह जो घर से निकल जाएंगे तो रात तक वह पेशेंटी पेशेंट देखेंगे तो एक बार डॉक्टर साब जब घर से बाहर निकलते हैं तो बच्चा उनको बोलता है कि डैडी डैडी रुको जाओ क्या होिए डेडि आपके पास में पीशेन्ट आथा है तो आप उसको उसको कितना चार्छ है किितने वैसे लेते है कि पूले में भील पर पैसे बारता है न तो ईसके 5000 ता पासवें तौस्थ है जाच कि पांसे पी यॉल ऑन बिरता है वudah ऐसा करो कि इंज्बर दो से 2010 के इसका पिछशे चुड़ा एए रूपे दो कि घुला थे किसले 23 को उसके पास में प्यस्याच रखता है इसमें पैसे जमा करके रखता है इस बहुर खुलता है उसमें से 300 रुपे निकालता है और और तीनसो और दोसो पांसो रोपे उसके डेड़े को देता है वोलते ही आपकी फी हो गई आप पेशन को पांसो रिलने के बाद में 15-20 मिनिट डेखते हैं अब मुझे आप 15-20 मिनिट का टाइम दो तो पैसा सब कुछ नहीं है बच्चों को टाइम देना पड़ता है सच्चाई के साथ में बच्चों के साथ में बात्चीत करना है सच्चाई के साथ में वहवार करना है जिम्मेदार विक्ति और जिसको आगे क्या करना है उसके बारे में बात्चीत भविश्य क्योंकि future के बार में, अपना काम कश करेगा, काफी घर-घर में, प्राबलम होगा, आपके परीचीत जो लोगं, उनके घर में ये प्राबलम होगा, आपके दोस्तों में, ये video जरूर शेयर कीजेगा, WhatsApp में shar करो, YouTube में shar करो, Facebook में shar करो, जहां हम आउब share करो, subscribe करो, शाली देश तैयार होई आएगा आगे आन्यों ली पीडि बहुत ही छत्ती शाली रहेगा सो थैंक्यू बेरी मच्छ